सास पहु का ढावा में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे मीठी मीठी टूटी फ्रूटी आपने टूटी फ्रूटी नाम तो सुना ही होगा और टूटी फ्रूटी खाई भी होगी आइस्क्रीम में, ब्रेट बन्स में, केक्स में है ना तो आज हम वही फ्रूटी फ्रूटी बनाएंगे घर में चली चलते हैं रसोई में और देखते हैं कैसे बनाते हैं इसे के लिए मैंने लिए हैं उट的时候 जाए और केन लिए ये मैंने लिए हैं वाइरमेलन का वाला हिस्साथ ये सफेध हिस्से currently काट है। और अब इससे छील पूंगी जीलने के बाद मैंने इसके इस तरीचे से चोटे चोटे टुकडे कर लिए हैं और हम इसे अब डाल देंगे पतीले में BOIL करने के लिए यह पतीले में डाला है मैंने अब इसमें मैं डाल दूँगी एक गलास पानी छले डेड़ गलास पानी डाल देती हूँ मैं आपको भी ध्यान रखना है कि आप जब इसे boil करें तो उसमें अच्छा खासा amount of water हो ताकि अच्छे से उबल जाए अब हम इसे धक देंगे और इसे उबलने देंगे 10 मिनिट तक 10 मिनिट हो गए हैं अब हम इसे खोलेंगे हमें basically ऐसा चाहिए कि ये transparent हो जाए तो ये देखिए ये transparent हो गई है तो अब हम क्या करेंगे इसे चान लेंगे तो अब मैं gas बन करती हूँ और अब हम इसे एक चलने में चान लेते हैं इसका पानी हम थोड़ा ज़रने देंगे पानी इसका थोड़ा निकल जाए in the meanwhile हम अब एक पतीला लेंगे इस पतीले को रखेंगे gas पर और इसमें अब हम डालेंगे एक कप चीनी that is 200 ग्राम चीनी है ये तो अब इसको मैंने डाला है पतीले में और हम इसमें अब डाल देंगे एक गलास पानी इसे अब हमें fast gas पर continuously मिलाते रहना है इस चीनी को हम पहले पिगला लेंगे पूरे तरीके से इसे मिलाते रहेंगे fast gas रखेंगे ये देखे चीनी हमारी मिल चुकी है घुल गई है पानी में अब हम इसमें डाल देंगे कलिंगर के टुकडे जो हमने boil करके रखे थे अब इसे जो है हमें total दस मिनिट के लिए इस sugar syrup में इसे boil होने देना है तो दस मिनिट तक हम इसे boil होने देंगे हम इसे अब ढग देंगे दस मिनिट के बाद देखेंगे दस मिनिट हो गए है चलिए अब देखते हैं अब इसको चेक करेंगे हम इसमें जो है दस मिनिट में इसमें मिठास जो है अच्छे से चली जानी चाहिए मतब जब आप इसको टेस्ट करेंगे तो आपको इसमें मीठा स्वाद आना चाहिए इसमें मीठा स्वाद आ रहा है तो ये अब मेरी शुगर सीरप में बॉटर मेलन की टूटी फूटी ये अब रेडी है तो अब इसे मैं क्या करूँगी निकाल लूँगी ठीक है अब हमको जो भी अलग-अलग colors चाहिए उस हिसाब से हम इसे उतने अलग-अलग different bowls में निकाल लेंगे separate bowls में निकालेंगे और फिर उसमें हम color डालेंगे मैने अब इसको 3 अलग-लग bowls में निकाला है और मैं तीनों को अलग-लग color करूँगी ये देखे ये तीनों में मैंने अलग-अलग कलर किया है ये है रोस पिंक जो मैंने यहाँ पे किया है इस वाले बोल में ये है स्ट्रॉबरी स्ट्रॉबरी कलर मैंने इसमें डाला है और ये लेमन येलो है जो मैंने इसमें डाला है ध्यान रहे कि आपको color ज्यादा quantity में डालना है क्योंकि ये उसे अच्छे से absorb करेंगे तो ही उसमें color आएगा अगर आप कम डालेंगे तो क्या होगा color नहीं आएगा हमें टूटी फूटी को पूरे तेड़ गंटे तक भीगे रहने देना है और उसके बाद में एक tray में या थाली में जो भी आपको suitable हो उसमें एक foil बिचा कर इस तरीके से आपको निकाल कर सुखाने के लिए रखना है तो पूरा डेड़ गंटा आपको भीगा के रखना है और फिर इस तरीके से आप spoon से या फोक से या चलनी में चान कर सुखा सुखा जो है वो आप रखेंगे सुखने के लिए तो इस तरीके से मैंने इसको पूरा एक दिन के लिए सुखाया है धोक में ये देखें एक दिन में शाम तक ये मेरी टूटी फूटी बन गई है अब हम इसे एक कटोरी में निकाल लेंगे यह देखिए हमारी टूटी-फूटी रेडी है एक तम अच्छे से बन गई है इसमें जितने कलर्स होंगे उतने उतना ही हमें यह अच्छी लगेगी अब हम इसको एक बर्तन में रखके फ्रीज कर सकते हैं यह देखिए तो चलिए आप भी घर पर टूटी-फूटी बनाएए और हमें बताएए कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी घर की टूटी-फूटी से बनाएए ब्रेट्स बनाएए आइस क्रीम्स और उसका आनन लेजिए तो मिलते हैं कल फिर एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए हुआ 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 है